एलो दोस्तो आज डिम्पल्स डिसीस मा एक युनिक पराठानी रेसिपी तमारी साथे शेर्थवा जही रही छे आ पराठानी अंदर आपने बटेटानों उप्योग नथी करेलो जे थी आलू परोठा करता पन वधू टेस्ट फूल तमने आ परोठानों टेस्ट लाग से और खास वाद तो एछे के आ पराठा बनावा एक दम आसान चे और बोज ओछा समयी मा तमे बनावी सको छो जनजट वगर बनावी सको छो अने खास बाढको तो आ पराठा जोई ने राजी राजी थाई जेसे तो आवी टेस्टी पराठा रेसिपी बनावनी शरुआत करिये तो जिमना माटे आपणे एक पेन गेस उपर राखेली चे औने एक कड़ाई मा बे चमची जेटलू तेल गरम थवा माटे मे राखेलू छे आ तेल ने हलकु गरम करवानू छे औने तेल हलकु गरम थाई जाई तो एक नानी चमची जेटलू आखु जीरू हुँ उमेरी दऊछु औने अरदी नानी चमची जेटली हींग उमेरी दऊछु हवे आपणे एक नांग जेटली डूंगडी बिलकुल नानी नानी कापी ने लिधी छे ए आमाउं मेरे लिछे औने हवे आपणे डूंगडी ने गोल्डन कलर नी थाई त्यां सुधी दिमागेस नी फ्लेम पर कूप करीशु रिक्वेस्ट छे के वीडियोस पसंद आवे तो लाइक करजो शेर करजो कोमेंट करजो अने आवे अवनवी डिसंट रेसिली फ्रीमा तमने जड़ती मड़ती रहे एमाटे सब्सक्राइब करी बेल आइकोन पर जावची दबावचो तो ओल्मोस्ट आपणी डूंगडी अने एक चमची मरचानी पेस्ट हवे आपना इया वन फोर्थ कप छेटला मकाई ना दाना लिधा छे आ मकाई ना दाना बाफेला नती काच्चाच छे तमे बाफेला होई तो एपन उप्योग मां लई सको छो औने मकाई घरमा ना होई तो पन तमे स्कीप करी सको छो जिनी अंदर एक कप छेटलू पाणी उमेरी देशू अने पछी बतुच बराबरीते मिक्स करी एक वार आ आपणा पाणी ने उकाली लेशू पाणी आपनी थोडू थोडू गरम थाए पछी आपणी आपणा पराठानू सिक्रेट इंग्रेंडियंस उमेरवानू छे तो त्रण थी चार पराठा बनाव माठे आटलू नानू पेकेट अने आटला इंग्रेंडियंस इनफ्रेस है अवे आपणा मेगी ना पेकेट मा रहेलो मसालो साइडू पर राखी देशू कार्णके आपणी लास्ट माई उमेरवाना छी है अने आ मेगी ने पन एक दम नानी कट करीने पची उमेरी शू बोव मोटा रेशावाली आपने मेगी नी जोरूर न Michigan मालन बनी जसे जटपर बनी जसे अने बाडको तो राजी राजी थाई जसे कार्णके अर बाडको ने आजनी जनरेसणने मेगी बोज पसंद होई छै नवार टेस्ट साथे तमने पराठानो टेस्ट पण खावा मढशे तो आर रीते हवे बदु बराबर मिक्स करी देशु एक वार अने आपने एक नानी चमची जेट्टू लाल मर्चु पावडर नाक्षु जेती थोड़ो स्पाइसी औने कलर्फुल आपड़ो मसालो तयार थाई जोके लाल मर्चु पावडर नाक्षु ओप्ष्णाल छे अपनें लगभग एक कप जेटलू पानी नाक्यूँ छे तो मेगी बराबर कुक थाइज से औने मेगी नी अंदर बिल्कुल मोईरस्चां ना रहे त्यां सुदिय अपनें कुक कर्वानुँ छे आपरुवा मिश्रन घट थाई जवू जोई अड़ले मेगी पन कुप थाई जशे अने मिश्रन पन घट थाई जशे तो ढाकी ने कुप करीशू 3 मिनिट जवो समय में धिमा गेशनी फ्लेंपर कुप करवा माटे आप यो तो मने लग बग मेगी कुप थाई गी होई तेवू देखाई छे चो मेगी कुप ना थाई वोई तो तमारे थोड़ू वधारे पाणी नाकू और मेगी काची ना रहेतियां सुधी कुप करू पण हाँ मेगी नी अंदर बिलकुल पाणी ना रहे हुँ जोए मतलब आपड़ो आ मसालो छे माँ पाणी बिलकुल ना रहेतियां सुधी आपड़े तीमा गेशनी फ्लेंपर कुप करवानू छे अवे मने बिलकुल आपड़ा मसालामा पाणी नथी देखातू थोड़ू थोड़ू तमने आ हजू पन पाथलू लागतू हसे परन तु बिलकुल चिंता नही करवानी काण के हजू आ मिश्रन ने आपड़े बराबर ठंडू करवानू छे तो जेम ठंडू थसे तेम ay तो परठानो लोट तयार करवा माटे में एक कप जेतलो घ्णो लोटलिदो ?் जेमा थे आपणिने रूटली बनाविये त मंधा या मेंन दानों इप्योगपन करी सके शेए फरंथू हेल्दी पराठा बना माथे में घ्णोंज用 लोट हमा लिदो ? अने हवे आपणे अर्दिनानी चमची छेटलू नमक पण नाखी दिदू छे। अने साथे बे चमची छेटलू आपणे आया तेल नाखी देशु मोण माटे। तमे आया मोण माटे घीनो उप्योपण करी सको छु। अबे बद्दूज मोण लोट साथे बराबर मिक्स करी रेशु। अने पची थोलू थोलू पाणी आपणे लोट माँ उमेरता जसु। अने आपणे एकदम कड़क लोट तयार करीशु। भाकरी जटलों कड़क लोट तयार नथी करवानों, परन्तु रोटली ना लोट करता थोलू कड़क लोट तयार करीशु। तो आपणा पराठा ओएल फ्री पन तयार थसे, अने पराठानी उपणी सपार्टी क्रिस्पी तयार थासे। तो आर इते सेमी टाइट लोट तयार थेग्यों छे, अने उपड़ थी एक चमची शेटलू ओएल नाखी फरितिव मसली लोँचु। जेती स्मूध लोट तयार थाई। कड़क होवा छेता लोट स्मूध होवो जरूरी छे। बे मिनिट जोवो समय थेग्यों छे, अने लोट परण ओल्मोस्ट सेट थेग्यों छे। तो हवे आपणिया लोट ने बस एक आद मिनिट आरी ते मसली लेसु। जेती वद्दू स्मूध थाई जै। अने पछी छे साइज मां आपणिये परोठु बनावू होई। एप साइज नो आपणिये लूद लेवानों छे, मतलब थोड़ो लोट लेवानों छे, अने आ लोट ने आपणिये आ रिते गोड राउंड करी, अने पछी थोड़ो घौणो कोरो लोट होई। तेमां डस्ट करी देवानों, छे, थी आपणिया रोटली छे, ए वणती वखते बिल्कुल चिपके नहीं। तो हवे आपणिये जेम रोटली बनावी है, तेम आव रोटली बनावी लेशू। एकदम पातडी रोटली, मतलब जेवी आपणिये दर्रोज रोटली बनावता होई, एक ली साइज मां आपणिये रोटली तयार करीशू। चो आटली थीकनेस वाडी रोटली छे। एज रिते आपणिये बिजी रोटी पन तयार करी लेशू। मतलब बन्ने रोटी एक सर्खी साइज मां होई, ए वधारे जरूरी छे, जो आरी ते चेक करी लेवू एक उपर एक रोटी राखिये तो बराबर एक सर्खी साइज छे, तो आ बन्ने रोटी तयार थाई जाए, पचे आपने कोई प्लेट मां एक रोटी ने छेते राखी जेती आ परोटू छे शेक्ती वखते खुले नहीं आ रीते हल्कू हल्कू आपड़े पाणी एकवार लगावी दैए पछी आपड़े जे मसालो छे एचेक करवानो बराबर ठंडो थयो छे के नी साव आपड़ो मसालो ठंडो थय जै तो जामा आपड़े पाथर वानो छे नहीं तो परोठू छे नी उपड़नी लेयर्स क्रिस्पी नहीं थाई तो आपड़ो मसालो बराबर ठंडो थयो छे बस एटलाच माटे हुआ रीते पाथरी रही छुँ मसालो भरपूर पाथरी शु पराठानू लेयर्स एकदम पातडू होवु जोए अने मसालो भरपूर होवु जोए तो एक अलगड टेस्ट माँ तमने परोठानो टेस्ट खावा मडशे हवे उपर आपणे बिजी रोटी आरी ते मुकी दीदी छे अने पछी बन्ने रोटी नी किनारी ने आपणे दबावी देशु चे थेगी आपणे ज्यारे शेक ये पराठाने त्यारे खुले नी तो हवे आपणे पराठाने शेकवा माटे गेस उपर मीडियम गरम तवो तैयार करवानो छे हवे मीडियम गरम तवा उपर आपणे पराठाने मुकी देशु अने पछी मीडियम गेस नी फ्लेम पर बन्ने सर्फेस गोल्डन कलर था आए तियां सुधी फेरवता जसु औने कुक करता जसु दिमी दिमी आच उपर अथवा तो मीडियम आच उपर आपणे शेक्षू तो उपर और नीचे बन्ने सर्फेस उपर गोल्डन कलर आवी जसे और अंदर सुधी पराठा आपणा कूप थासे एक साइड फेरवी लीथी छे तो हवे आपने थोड़ू बटर लगावी देशू तमे घी पन लगावी सको छो अने तेड़ पर लगावी सको छो तो आ रिते में बटर लगावी उचे तो उपर नी सपाटी वधारे क्रिस्पी थसे अने पछी फरीथी आपणे सर्फेस बदली नाक्सू अने उपर नी तरफ फरीथी थोड़ू बटर लगावी देशू आ रिते हवे बन्ने सर्फेस फेरवता जसू अने मीडियम गेस नी फ्लेम पर आपणे आपणा पराठाने गोर्डन कलन नू थाए तियां सुधी दबा दबावी ने शेकी शू तो बद्धी बाजू बराबर शेकाई जसे अने पराठू अपणू फुली जसे तो आ रिते आपणू परोठू हवे अल्मोस्ट शेकाई गए उछे तो आपणू आ परोठू छे एने आपणे तवा माथी नीचे उतारी लईए जो केटलू हवे आपणू पराठा ने एक वार खोली ने चेक करी लईए जो ओल्मोस्ट सेकाता सेकाता थोड़ू थोड़ू खुलवा लागियू छे जो आना उपर थी एन्तमे अंदाज लगावी सपता हासो के पराठू छे एक केटलू उपर थी क्रिस्पी, ओल फ्री औने अंदर थ टेस्टी मसालेदार तयार थे होसे आवी टेस्टी रेस्पी दर रोज फ्री माँ छोवी होई तो डिमपल्स डिसिस ने सब्सक्राइब करी बेल बटन दबावी देजो औने मारिया मेनत ने पसंद आवे तो लाइक कर जो बहुत जल्दी मड़ी सु एक नवीज रेसिपी सा थेतियां सुधी हमेशा खुश रहो हस्ता रहो टेक केर इन बावाई